नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल News 24 RJ hindi में। निर्भया मामले से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। मुकेश सिंह और अक्षय ठाकुर को आनंद फानंद में हॉस्पिटल में ले जाया गया है, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसा कर डाला है जिसकी वजह से उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा और उनकी इस हरकत की वजह से जेल प्रशासन पर भी लापरवाही बरतने का दबाव बन गया है। लापरवाही बरतने का उन पर आरोप लगा है, जिसका जवाब भी जेल प्रशासन को देना पड़ेगा। बहुत बड़ी खबर आ रही है। जेल रूम में निर्भया के दोनों दोषी मुकेश सिंह और अक्षय ठाकुर ने ऐसा क्या किया है, आइए देखते हैं इस वीडियो में। निर्भया के दोषी मुकेश सिंह और अक्षय ठाकुर ने अपनी गर्दन को चाकू से रगड़ लिया। ये बहुत बड़ी खबर आ रही है, जिसके बाद जेल प्रशासन को पता लगते ही जेल प्रशासन तुरंत उन्हें फौरन आनन फानन में अस्पताल लेकर पहुंचा, जहां पर मुकेश की हालत गंभीर बताई जा रही है। मुकेश ने अपनी गर्दन को ज़्यादा ही कुछ चाकू से रगड़ लिया है, जिसके बाद ज़्यादा ही गंभीर हालत में है मुकेश। बताया जा रहा है कि मुकेश का बच पाना भी मुश्किल सा लग रहा है कि उन्होंने अपनी गर्दन को कुछ ज़्यादा ही रगड़ लिया था। आपको बता दें, जेल प्रशासन ने जो प्याज वगैरह काटने के लिए चाकू दिया था, उसका इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अपनी गर्दन को रगड़ने में काम ले लिया था। जिस चाकू का इस्तेमाल वो प्याज जैसी चीज़ काटने के लिए काम लेते थे, उसी चीज़ से उन्होंने अपनी गर्दन को काट लिया है। जेल प्रशासन भी इसके बाद भौचक्का रह गया है। जेल प्रशासन भी सदमे में है कि आखिर ऐसा कैसे इन्होंने कर लिया और दोनों आरोपियों का अभी अस्पताल में इलाज चल रहा है।